हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल SS electrician पर। यहां पर आप देख सकते हैं एक डायग्राम बनाया गया है और यहां पर हेडिंग पड़ी हुई है कूलिंग सिस्टम बार बार चोक होता है तो क्या करें। देखिए, कूलिंग सिस्टम तो चोक होगा ही, अगर वहां पर बढ़िया तरीके से हर एक चीज़ों को नहीं लगाया जाएगा या फिर बढ़िया से वैक्यूम नहीं किया जाएगा तो कूलिंग सिस्टम तो चोक होना ही होना है। तो यहाँ पर हम आपको बताएंगे कि तीन उपाय ऐसे क्या करेंगे जिससे हमारा सिस्टम चोक ना हो और वो तीनों उपाय वैज्ञानिक दृष्टि से किस प्रकार से सही हैं, हम ये भी डिस्कस करेंगे। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हम कूलिंग सिस्टम के बारे में आपको समझा दें। जैसे हमारा मान लीजिए ये फ्रिज ही है, तो यहाँ पर एक कंप्रेसर होता है, उसके बाद कंडेंसर होता है और उसके बाद इसके आउटपुट में फिल्टर होता है और उसके बाद कैपिलरी ट्यूब लगी होती है और कैपिलरी ट्यूब के बाद ये हमारा एवापोरेटर होता है और वहाँ से एक आउटपुट लाइन आती है जिसको सक्शन लाइन बोलते हैं, वो आके कंप्रेसर के सक्शन लाइन में लग जाती है। तो इस प्रकार से हमारा कूलिंग सिस्टम में पाइपें जुड़ी होती हैं। अब यहाँ पर रेफ्रिजरेशन सिस्टम किस प्रकार से कार्य करता है इसके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। ये जो हमारा कंप्रेसर है, सबसे पहले डिस्चार्ज लाइन से हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर की गैस को कंडेंसर में भेजता है। अब कंडेंसर वातावरण के प्रभाव के द्वारा उस हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर वाली गैस को घुमा घुमा के ठंडा करके भाप से पानी में बदल देता है। तो यहाँ पर द्रव के रूप में रेफ्रिजरेंट आ गया हमारे फिल्टर में। अब फिल्टर हमारा क्या करता है, उसको छान कर शुद्ध करता है। फिल्टर का काम ही होता है छान कर शुद्ध करना। जब हमारा द्रव रेफ्रिजरेंट शुद्ध हो जाता है उसके बाद जो द्रव रेफ्रिजरेंट है वो कैपिलरी ट्यूब में आता है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कैपिलरी ट्यूब की जो पाइप है अन्य पाइपों की अपेक्षा बहुत ही पतली होती है। तो जो हमारी कैपिलरी ट्यूब होती है, जो प्रेशर यहां तक रहता है उस प्रेशर को ये कंट्रोल करके इसके आउटपुट में लो प्रेशर भेजता है। मतलब हम ये कह सकते हैं कि कैपिलरी ट्यूब हमारा प्रेशर को कंट्रोल कर लेता है। अब यहाँ पर लो प्रेशर का द्रव रेफ्रिजरेंट हमारे एवापोरेटर में जाता है, तो ये एवापोरेटर क्या करता है, वहां की वस्तु या स्थान की गर्मी को अवशोषित कर लेता है, जिससे वस्तु या स्थान की गर्मी को अवशोषित कर लेने के बाद वो वस्तु और स्थान ऑटोमेटिक ठंडा हो जाता है। तो यहाँ पर जो भी वस्तु रखी रहेंगी या फिर जो भी स्थान यहाँ का रहेगा वो ठंडा हो जाएगा। जब यहाँ का स्थान ठंडा हो जाता है तो इसके बाद होता क्या है, यहाँ पर देखिए ध्यान से समझिएगा। जब हमारे एवापोरेटर में कोई वस्तु रखी गई है तो उसकी उष्मा को अवशोषित रेफ्रिजरेंट करता है। जब रेफ्रिजरेंट उसकी उष्मा को अवशोषित करता है तो यहाँ पर यह भाप के रूप में कन्वर्ट होने लगता है। तो भाप के रूप में कन्वर्ट होकर फिर से इस मोटी वाली लाइन यानी कि सक्शन लाइन से होते हुए कंप्रेसर के सक्शन लाइन के अंदर चला आता है। तो इस प्रकार से हमारा रेफ्रिजरेशन सिस्टम कार्य करता है। अब यहाँ पर बात आती है कि तीन उपाय हम कौन सा करेंगे जिससे हमारा चोकिंग की प्रॉब्लम ना हो और साथ ही साथ जो हमारी कूलिंग एफिशिएंसी है वो बढ़ जाए। यहाँ पर देखिए तीन उपाय हम आपको बताएंगे। आपको हर एक फ्रिज में, हर एक डीप फ्रीजर में, हर एक कूलिंग सिस्टम में ऐसा करना चाहिए। ऐसा करने से हमारी कूलिंग एफिशिएंसी बढ़ती है और चोक होने की कंडीशन बहुत कम आती है। अब यहाँ पर देखिए आपको करना क्या चाहिए। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पर एवापोरेटर की। तो यहाँ पर सबसे पहले एवापोरेटर की बात कर लेते हैं कि एवापोरेटर में क्या करना चाहिए। तो हम आपको बता दें कि हम जब भी सिस्टम में गैस चार्ज करते हैं तो उसके पहले हम वैक्यूम करते हैं। तो जब भी आप वैक्यूम करिए, किसी भी सिस्टम का जब आप वैक्यूम करिए तो वैक्यूम करने के दौरान ही आप कूलिंग सिस्टम को यानी कि कूलिंग कॉयल को, जो हमारा यहाँ पे एवापोरेटर है उसको आप वेल्डिंग गन से हल्का हल्का गर्म करते रहिए। यानी कि वैक्यूम करते समय एवापोरेटर को हल्का हल्का गर्म करते रहेंगे। इससे क्या होगा, जो हमारा कूलिंग सिस्टम में मॉइस्चर होता है वो मॉइस्चर हमारे वैक्यूम के दौरान बाहर निकल जाएगा। तो आप इस प्रकार से पहले उपाय यही ध्यान रखेंगे कि जब हम किसी, किसी भी सिस्टम का वैक्यूम करें तो उस कंडीशन में हम एवापोरेटर को गर्म अवश्य करें। तो इससे हमारा क्या होगा कि जो हमारा वैक्यूम के दौरान जो भी हमारा मॉइस्चर वगैरह होगा वो बाहर निकल जाएगा। तो इस प्रकार से आप समझ सकते हैं, यानी कि पहले उपाय में हमको क्या करना है, एवापोरेटर को वैक्यूम के समय गर्म करना है। क्या करना है, एवापोरेटर को वैक्यूम के समय गर्म करना है, वैक्यूम के समय गर्म करना है। तो आपको ये बातें समझ में आ गई होंगी कि एवापोरेटर को क्या करना है। जब हम वैक्यूम करें तो एवापोरेटर को गर्म करते रहें, इससे हमारा जो एवापोरेटर के अंदर की नमी होगी वो बाहर निकल जाएगी, जिससे हमारा चोकिंग का प्रॉब्लम कम हो जाएगा। अब हम दूसरा उपाय क्या करते हैं, जैसे जैसे हमने मान लीजिए एवापोरेटर को गर्म भी कर लिया, एवापोरेटर को गर्म करने के बाद भी चोकिंग की प्रॉब्लम आ रही है, तो हम दूसरा उपाय भी कर सकते हैं। दूसरा उपाय हमारा आता है फिल्टर पे। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा फिल्टर लगता है ना, फिल्टर को कोशिश करके आप इस तरह से लगाएं, यानी कि वर्टिकल कंडीशन में लगाएं, 90 डिग्री पे लगाएं। तो यहाँ पर फिल्टर को भी ध्यान में रख के आपको इस तरह से लगाना चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से हम लिख देते हैं फिल्टर, फिल्टर को 90 डिग्री वर्टिकल पर लगाएं, 90 डिग्री वर्टिकल, वर्टिकल मतलब कि इस तरह से। फिल्टर को अगर 90 डिग्री वर्टिकल में लगाएंगे तो इससे हमारा फायदा क्या होगा, देखिए जब हमारा द्रव रेफ्रिजरेंट यहाँ पर कन्वर्ट होके आता है तो वो द्रव रेफ्रिजरेंट यहाँ पर फिल्टर अगर सीधा होता है तो उस कंडीशन में होता क्या है, द्रव रेफ्रिजरेंट डायरेक्ट यहाँ पर कैपिलरी ट्यूब के पास अटैक कर देता है। तो इस कंडीशन में अगर हम फिल्टर को इस तरह से लगाए हुए हैं तो यहाँ पर ज़्यादा मात्रा में हमारा रेफ्रिजरेंट छन के जाएगा अगर इस तरह से ये हमारा फिल्टर लगा हुआ है तो। तो ये बातें आपको ध्यान में रखनी है कि अगर आप किसी भी सिस्टम में फिल्टर इंस्टॉल कर रहे हैं, फिल्टर लगा रहे हैं, तो उसको हमेशा वर्टिकल कंडीशन में रखिए। आपको फिल्टर लगाना चाहिए चोकिंग से बचने के लिए और कूलिंग एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए। चलिए हम चलते हैं आगे, बात कर लेते हैं कि तीसरा उपाय हम क्या करेंगे। तो तीसरा उपाय हमारा कैपिलरी ट्यूब के लिए होता है। तो यहाँ पर देखिए कैपिलरी ट्यूब, हम लिख देते हैं यहाँ पर कैपिलरी ट्यूब को कैसे लगाना चाहिए। जब भी हम किसी सिस्टम में कैपिलरी ट्यूब इंस्टॉल कर रहे हैं तो यहाँ पर देखिए फिल्टर से जो कैपिलरी ट्यूब इस तरह से निकल के आती है तो उसको सबसे पहले आपको सक्शन लाइन में कम से कम छः इंच तक लपेट देना चाहिए। यानी कि जो हमारी सक्शन लाइन होती है ना, ये वाली जो एवापोरेटर से आउट होकर लाइन आई है कंप्रेसर के सक्शन लाइन में, इसी पर हमारा जो कैपिलरी ट्यूब होगा इसको कम से कम छः इंच तक लपेट देना चाहिए। इस प्रकार से आप देख सकते हैं छः इंच दूरी पर इसको लपेट देना चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं छः इंच तक लपेटना चाहिए, मतलब कुल मिला के ये वाली जो पोजीशन होगी वो 6 इंच की होनी चाहिए। तो इस प्रकार से कैपिलरी को आप लपेट देंगे तो होगा क्या, इसके बारे में आप समझ लीजिए। यहाँ पर देखिए जब हमारा रूम का टेम्परेचर यानी कि जो हमारा एम्बिएंट टेम्परेचर होता है, जो हमारा वातावरण का टेम्परेचर होता है, अगर वो हमारा रेफ्रिजरेंट के टेम्परेचर से मैच कर जाता है तो उस कंडीशन में सिस्टम का चोक होना लाजमी होता है, सिस्टम चोक ज़्यादा होता है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पर देखिए जब हमारा वाष्प रेफ्रिजरेंट से द्रव रेफ्रिजरेंट में कंडेंसर बदलता है, उस कंडीशन में अगर मान लीजिए कि वो प्रॉपर तरीके से नहीं बदल पाया तो अब होता क्या है कि कुछ वाष्प रेफ्रिजरेंट हमारे इस कैपिलरी ट्यूब में चले जाते हैं। जब कुछ वाष्प रेफ्रिजरेंट कैपिलरी ट्यूब में चले जाते हैं, लिक्विड रूप में नहीं बदल पाते, तो उसको ठंडा करने का काम ये सक्शन लाइन कर देता है। इसीलिए यहाँ पर 6 इंच तक का लपेटने के लिए बोला जा रहा है। तो इस कैपिलरी ट्यूब को आपको सक्शन लाइन पर 6 इंच तक कम से कम लपेट देना चाहिए। इससे हमारा क्या होता है, जो हमारा वाष्प रेफ्रिजरेंट होता है आसानी से लिक्विड के फॉर्म में एवापोरेटर में जाता है, जिससे हमारा चोकिंग का प्रॉब्लम कम हो जाता है। तो आई होप आपको ये तीनों उपाय समझ में आने चाहिए। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा कैपिलरी ट्यूब है, कैपिलरी ट्यूब को क्या करना चाहिए, सक्शन लाइन में 6 इंच तक लपेट देना चाहिए। कैपिलरी ट्यूब को सक्शन लाइन में, सक्शन लाइन में 6 इंच तक लपेट देना चाहिए। तो आप इस तरह से तीनों उपाय कर सकते हैं। सबसे पहले हम एवापोरेटर के बारे में बताएं तो जब हम वैक्यूम करेंगे तो एवापोरेटर को हीट कर देंगे, यानी कि गर्म कर देंगे वेल्डिंग गन की मदद से, जिससे हमारा उस एवापोरेटर के अंदर का मॉइस्चर वैक्यूम के दौरान बाहर निकल जाएगा। तो ये पहली कंडीशन है। उसके बाद जब हम दूसरी उपाय करेंगे, दूसरा उपाय हमको करना क्या है, जो हम फिल्टर लगाते हैं ना, फिल्टर को हम सीधा ऐसा ही लगा देते हैं, मतलब हॉरिजेंटल में लगा देते हैं। तो इसको आपको वर्टिकल में लगाना है, मतलब कि इस तरह से लगाना है कुछ। अगर हमारे पास स्पेस नहीं है तो उसको कम से कम 45 डिग्री पर लगा सकते हैं। तो इस तरह से फिल्टर को लगाना है और उसके बाद कैपिलरी ट्यूब को सक्शन लाइन में 6 इंच तक लपेट देना है, यानी कि जो हमारी फिल्टर के आउटपुट से कैपिलरी ट्यूब निकल के आती है उसको कम से कम सक्शन लाइन में 6 इंच तक लपेट देना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपकी सिस्टम की कूलिंग एफिशिएंसी बढ़ेगी और साथ ही साथ सिस्टम चोक होने से बचेगा। तो आई होप आपको ये तीनों जानकारी समझ में आई होंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको आने वाली सभी इंटरेस्टिंग वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।